दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि बासीमु हमें क्या खाना चाहिए जिससे कि हमारा शरीर स्वास्तर है और हमारा शरीर कभी बीमार ना पड़े यहाँ वीडियो आप जरूर पूरा देखें इस वीडियो में मैं आपको कमाल की चीजों के बारे में बताऊंगा जिससे कि आपके शरीर में अद्बुत फायदे होंगे और बासी मुखाने से तो आपको और वी जादा फायदे मिलेंगे वीडियो को जरूर आप पूरा देखें चलिए ग्यानविन उसके का यह वीडियो शुरू कर लेते हैं वीडियो को लाइक और शेयर करें ग्यानविन उसके को सब्सक्राइब करके नौटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर दें दोस्तों अक्सर हम सभी के दिमाग में एक बात चलती रहती है कि सुबह उटकर ऐसा क्या खाना चाहिए जिसे के हमारा शरीर बिलकुल स्वस्त रहे निरोग रहे हमें किसे परकार की कोई बीमारी ना रहे आईए मैं आपको बताने वाला हूँ नमबर वन आप सुबह उटकर गुड का सेवन करें दोस्तों गुड को काफी लाब दायक मना जाता है और आयूरवेद के अनुसार तो बासिमो गुड खाने से शरीर में भरपूर मात्रा में एनरजी रहती है आपका खुन साफ रहता है और कोई भी बीमारी आपके शरीर मे आसाने से नहीं लग सकती है और साथ ही एसिडिटी वाले लोगों के लिए तो गुड काफी फायदे मन दे सुबह उटकर बासिमो गुड खाने से कभी भी एसिडिटी नहीं होगी दूसरा आप खाली पेट किश्मिस जरूर खाएं दोस्तों भीगी हुई किश्मिस दोस्तों पाचन के लिए तो लैसुन काफी रामबान इलाचे पेड को फूलने की समश्चा हो अगर पेड फूलने की समश्चा हो कब्ज की समश्चा हो तो ऐसे में लैसुन आपको फायदे दिलवाएंगे नमबर फॉर ये हैं कि आप भीगे हुए बादाम खाए दोस्तों आप सभी जानते होंगे कि बादाम दिमाग तेज करने के लिए आँखों की रोशनी के लिए काफी फाइदे मन दे तो ऐसे में दोस्तों आप भीगे हुए बादाम जरूर खाए बीगे वे बादाम में प्रोटीन पाया जाता है ओगे मात्री, फैटी एसीड, विटामिन E, केल्शियम आदी, कावे भरपूर मात्रा में होते हैं जिसे कि आपका शरीर हमेशा स्वस्त बना रहेगा नमबर पांच, आप रोज़ना सुबह शेहत के साथ गुनगुना पानी मिलाकर जरूर पिये आपके शरीर को और भी जादा फाइदे मिलेंगे और आपका शरीर हमेशा स्वस्त बना रहेगा उसके बाद आप रोज़ना सुबह भासी मूँ पापीता का सेवन भी कर सकते हैं पापीता आपके शरीर में हमेशा वजन को मैंटेन रखेगा उसके बाद आप अनार का सेवन कर सकते हैं दोस्तों अनार आपके दिल से जुड़ी बीमारियों को हमेशा ठीक रखेगा, आपका रिदेश सम्मधित किसी परकार का कोई रोग नहीं होगा, अनार खाने से खोन साफ रहता है। दोस्तों आज के इस वीडियो में जो हमने आपको बासी में कुछ चीजे खाने को बताई है, अगर आप उनको रोजा ना खाते हैं, तो आप हमेशा स्वस्त बने रहेंगे, और आपके शरीर में किसी भी परकार की कोई बीमारी नहीं होगी, ग्यानवी नुसके का यह वीडिय पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, वीडियो को लाइक और शेयर करें, और सब फेस्बुक पर यह वीडियो जरूर शेयर करें, नमस्कार